तो फ्रेंड्स आज शुरुआत करते हैं हम। आज का हमारा टॉपिक है, आज हम पढ़ने वाले हैं रसायन विज्ञान। ठीक है, आज हम प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं आपका रसायन विज्ञान का। ठीक है, आपकी कोई सी परीक्षा हो, सभी में जितने भी रसायन विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन आते हैं उसमें ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। ठीक है, और ये हमने आपके लिए सभी आए हुए अधिकतर उत्तर प्रदेश की परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, और ये अधिकतर सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने प्रोटॉन की खोज करी थी? ठीक है, प्रोटॉन की खोज किसने करी थी अगर इसकी बात करें तो ये किसने करी थी? अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने। ठीक है, प्रोटॉन की खोज अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है तरल पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तरल पदार्थ की तुलना में ठोस पदार्थ में परमाणुओं का विस्थापन किस तरह होता है? ठीक है, तो परमाणु का विस्थापन किस तरह होता है अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका बहुत बारीकी से बंधे होते हैं। ठीक है, बहुत बारीकी से बंधे होते हैं एक दूसरे से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन एक कण जो परमाणु के नाभिक का अंश की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन के की खोज किसने करी थी? ठीक है, न्यूट्रॉन की खोज किसने करी थी अगर इसकी बात करें तो इसकी खोज किसने करी थी आपकी? जेम्स चैडविक ने। ठीक है, किसने करी थी? जेम्स चैडविक ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है। ठीक है, प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है, तो प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है आपका? 1.6726 गुणा 10 की पावर 24 ग्राम। ठीक है, ये होता है प्रोटॉन का द्रव्यमान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हीरा तथा ग्रेफाइट में समान है। ठीक है, हीरा तथा ग्रेफाइट में समान है, तो क्या समान है इसमें? अगर इसकी बात करें तो परमाणु भार समान होता है हीरा और ग्रेफाइट में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात भार के अनुसार है। ठीक है, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात भार के अनुसार है। ठीक है, तो किसके अनुसार है? तो ये होता है आपका 1.1:8 में। ठीक है, 1:8 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, कॉम्पटन प्रभाव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ठीक है, कॉम्पटन प्रभाव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है आपका ये? एक्स किरणों से। ठीक है, किससे संबंधित है? एक्स किरणों से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्रेफाइट मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस तत्व से बना होता है? ग्रेफाइट मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस तत्व से बना होता है? तो हमारा ये किस तत्व से बना होता है आपका? कार्बन से, ठीक है। काय से बना होता है? कार्बन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, किसके प्रयोग के जरिए धातुओं की उच्च शुद्धता प्राप्त की जा सकती है? ठीक है, तो किसके प्रयोग के जरिए धातु की उच्च शुद्धता प्राप्त की जा सकती है? तो इसका क्या होगा आपका? ये होगा विद्युत अपघटनीय न्यूनीकरण द्वारा, विद्युत अपघटनीय न्यूनीकरण द्वारा, ठीक है, धातु की उच्च शुद्धता प्राप्त कर सकते हैं विद्युत अपघटनीय न्यूनीकरण के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 18 कैरेट सोने में तांबा या चांदी जैसी अन्य धातुओं का कितना प्रतिशत होता है? ठीक है, 18 कैरेट की सोने में तांबा या चांदी जैसी अन्य जो वस्तुएं होती हैं, अन्य धातु का कितना प्रतिशत होता है? तो कितना प्रतिशत होता है इसकी बात करें तो ये होता है आपका 25%। कितना होता है? 25%, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक न चिपकने वाले बर्तन की सतह पर लेपित किया जाता है? ठीक है, तो जो पदार्थ लेपित किया जाता है तो वो कौन सा है आपका, जिससे कि, तो ये है आपका टेफ्लॉन, ठीक है। टेफ्लॉन क्या है? एक पदार्थ जो बर्तनों में नीचे सतह पर अंदर सतह में करा जाता है तो वो क्या होता है? टेफ्लॉन, जिससे कोई भी उसके अंदर चीज चिपके ना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्लास्टर ऑफ पेरिस में सल्फेट का एक महीन सफेद पाउडर होता है, तो किसका होता है वो? अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका कैल्शियम का, ठीक है। किसका होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस में कैल्शियम सल्फेट का एक महीन सफेद पाउडर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किन विकल्पों में केवल थर्मोसेटिंग प्लास्टिक उपस्थित होता है? तो किस में होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक आपका? ये होता है आपका बेकलाइट एवं इपॉक्सी रेसिन में, ठीक है, बेकलाइट एवं इपॉक्सी रेसिन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट हमारा केलामाइन का एक अयस्क है, ठीक है, केलामाइन का एक अयस्क है, तो इसका अयस्क क्या है आपका? इसका अयस्क है जस्ता। केलामाइन का अयस्क क्या है? केलामाइन जस्ता का एक अयस्क है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो कौन नहीं है आपका? कैडमियम। क्या नहीं है? कैडमियम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका।
भारी मशीनों में किसके ल्यूब्रिकेंट के स्वरूप में प्रयुक्त किया जाता है? ठीक है, भारी मशीन में किसको ल्यूब्रिकेंट के रूप में प्रयुक्त के स्वरूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो किसके स्वरूप में प्रयुक्त किया जाता है? अगर इसकी बात करें तो यह है आपका ग्रेफाइट के रूप में। ठीक है, ग्रेफाइट के स्वरूप में प्रयुक्त किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये क्या, किस उद्देश्य से पोटेशियम ब्रोमाइड का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो किस उद्देश्य से पोटेशियम ब्रोमाइड का उपयोग करते हैं हम? इसका उपयोग करते हैं फोटोग्राफी में। किस में करते हैं? फोटोग्राफी में। ठीक है, पोटेशियम ब्रोमाइड का प्रयोग कहाँ में किया जाता है? फोटोग्राफी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कार्नालाइट किस धातु का अयस्क है? ठीक है, कार्नालाइट किस धातु का अयस्क है? तो ये आपका किसका अयस्क है? ये है आपका पोटेशियम का। किसका है? पोटेशियम का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? ठीक है, जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? तो ये होता है बढ़ता है। ठीक है, जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी धातु ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करती है लेकिन गर्म पानी पर बाष्प से प्रतिक्रिया करती है? ठीक है, तो कौन सी से नहीं करती है ये? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका एल्युमिनियम। ठीक है, क्या है? एल्युमिनियम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक आघातप्रिय मेलिएबल होती है? ठीक है, मेलिएबल होती है। अगर इसकी बात करें तो कौन सी होती है आपकी? सोना और चांदी। कौन सी होती है? सोना और चांदी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक संगमरमर का एक प्रमुख घटक है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक संगमरमर का एक प्रमुख घटक है? तो कौन सा है आपका ये? ये होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो कौन सी नहीं है आपकी? ये है आपकी नाइट्रोजन। ठीक है, कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? नाइट्रोजन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एथिलीन ग्लाइकोल को एंटीफ्रीज हिमरोधी के रूप में पानी में मिलाने पर क्या होता है? ठीक है, तो क्या होता है अगर इसकी बात करें तो यह पानी के हिमांक को कम करता है तथा पानी के क्वथनांक को बढ़ाता है, ठीक है। तो क्या करता है, यह पानी के हिमांक को कम करता है और पानी के क्वथनांक को बढ़ाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, जब बेकिंग पाउडर में पानी मिलाया जाता है तो गैस निकलती है, ठीक है। जब बेकिंग पाउडर में पानी मिलाया जाता है तो गैस निकलती है, तो कौन सी गैस निकलती है? अगर इसकी बात करें तो ये निकलती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। कौन सी निकलती है? Carbon dioxide. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, मोटर वाहन की बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग होता है, ठीक है। मोटर वाहन की बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग होता है, तो कौन सा होता है आपका ये H2SO4, ठीक है। कौन सा होता है? H2SO4, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कमरे के तापक्रम पर कौन सी अधातु तरल अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। कमरे के तापक्रम पर कौन सी धातु तरल अवस्था में पाई जाती है, तो कौन सी पाई जाती है आपकी? ये पाई जाती है ब्रोमीन, ठीक है। कौन सी? ब्रोमीन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, लाफिंग गैस क्या है, ठीक है। लाफिंग गैस क्या है? अगर लाफिंग गैस की बात करें तो ये क्या है आपकी? नाइट्रस ऑक्साइड। क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है, ठीक है। हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? अगर इसकी बात करें तो ये है हमारा एसिटिलीन, ठीक है। एसिटिलीन का प्रयोग हरे फलों को पकाने के लिए कृत्रिम रूप से प्रयोग करते हैं, ठीक है। किसका? एसिटिलीन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डिनेचर्ड विकृतीकृत अल्कोहल क्या है, ठीक है। विकृतीकृत अल्कोहल क्या है? अगर इसकी बात करें तो ये क्या है आपका? तो ये होता है आपका एथेनॉल प्लस मेथेनॉल। क्या होता है? एथेनॉल प्लस मेथेनॉल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा, दहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस आवश्यक है, ठीक है। यानी कि जलाने के लिए कौन सी गहन गैस आवश्यक होती है, ठीक है। तो इसकी बात करें तो ये कौन सी होती है आपकी? ऑक्सीजन। दहन के लिए ऑक्सीजन बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से सबसे हल्की गैस कौन सी है, ठीक है। सबसे हल्की गैस कौन सी होती है बात करें तो इसकी, तो ये कौन सी है हमारी?
सबसे हल्की गैस होती है हमारी हीलियम। कौन सी होती है? हीलियम गैस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस गैस की गंध सड़े हुए अंडे जैसी आती है? ठीक है, किस गैस की गंध सड़े अंडे जैसी आती है? अगर इसकी बात करें तो किसकी आती है हमें? हाइड्रोजन सल्फाइड की, ठीक है। सड़े अंडे जैसी किस में से आती है? हाइड्रोजन सल्फाइड में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानी को शुद्ध करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला रासायनिक तरीका निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये तरीका कौन सा है आपका? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका क्लोरीनीकरण, ठीक है, क्लोरीनीकरण, ठीक है, क्लोरीनीकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में गिरावट आई है? ठीक है, किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में गिरावट आई है? तो इसकी बात करें तो ये क्या है हमारा, ये आई है गंदे पानी का सही से निपटान न करना, ठीक है, इसलिए पानी की गुणवत्ता में कमी आई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल प्रक्रमण या संयंत्रों में घुले हुए ठोस पदार्थों को हटाने के लिए क्या उपाय किए जाते हैं? ठीक है, तो इसकी बात करें तो इसका क्या होगा आपका, ये होगा रिवर्स आसमोसिस से आसवन और आयन एक्सचेंज, ठीक है, रिवर्स आस्मोसिस, आसवन और आयन एक्सचेंज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, खाने का सोडा है। खाने का सोडा क्या है आपका? अगर इसकी बात करें तो खाने का सोडा है हमारा सोडियम बाई कार्बोनेट, ठीक है, खाने का सोडा सोडियम बाई कार्बोनेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन है, ठीक है, दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन कौन सा है? अगर इसकी बात करें तो यह है हमारा मोनोक्रोटोफस, ठीक है, मोनोक्रोटोफस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किसका प्रशांतक औषध के रूप में प्रयोग किया जाता है? ठीक है, किसका प्रशांतक औषध के रूप में प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो किसका किया जाता है? अगर इसकी बात करें तो बेलियम का। किसका? बेलियम का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संश्लिष्ट अपमार्जक सिंथेटिक डिटर्जेंट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो कौन सा कथन सही है इसकी बात करें तो यह मृदु और कठोर जल दोनों के साथ काम करता है, ठीक है, तो ये हमारा कथन सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, घरेलू तौर पर पानी को मृदु बनाने के लिए वॉशिंग सोडे का इस्तेमाल किया जाता है, यह वास्तव में क्या है? ठीक है, जो वॉशिंग सोडे का इस्तेमाल किया जाता है यह वास्तव में क्या होता है? ठीक है, इसकी बात करें तो ये क्या होता है आपका, ये होता है सोडियम बाई कार्बोनेट, ठीक है, क्या होता है? Sodium bicarbonate. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन से उद्योगों में वाशिंग सोडे का प्रयोग नहीं करते हैं? ठीक है, किस उद्योग में वाशिंग सोडे का उपयोग नहीं करते हैं? ठीक है, तो इसकी बात करें तो इसमें नहीं करते हैं आपका रासायनिक उद्योगों में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में। ठीक है, रासायनिक उद्योगों में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में, ठीक है, सोडे का प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राकृतिक रबर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, प्राकृतिक रबड़ की बात करें तो इसमें आपका कौन सा कथन सही है? यह एक प्राकृतिक बहुलक है और इसमें लोचदार गुण होते हैं। ठीक है, तो ये आपका कथन सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा जलीय निकाय में होने वाले प्रदूषण में योगदान प्रदान नहीं करता है? ठीक है, तो कौन योगदान प्रदान नहीं करता है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका ओजोन। ठीक है, कौन योगदान प्रदान नहीं करता है आपका? ओजोन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सार्वजनिक आपूर्ति हेतु पानी का पीएच मान कितना किस श्रेणी में होता है? ठीक है, सार्वजनिक आपूर्ति हेतु पानी का पीएच मान किस श्रेणी में होता है? तो ठीक है, किस श्रेणी में होता है आपका ये 6.5 से 8.5 तक। ठीक है, कितना होना चाहिए? 6.5 से 8.5 तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, निम्न में से किस प्रकार के कोयले में सबसे अधिक कार्बन सामग्री होती है? ठीक है, तो किस में कार्बन सामग्री सबसे अधिक होती है, किस प्रकार के कोयले में? अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका एंथ्रेसाइट। ठीक है, एंथ्रेसाइट में कार्बन की मात्रा सामग्री सबसे अधिक होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंथेटिक फाइबर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, सिंथेटिक फाइबर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, अगर इसकी बात करें तो ये है आपका प्राकृतिक फाइबर से कम टिकाऊ। ठीक है, ये क्या होता है? प्राकृतिक फाइबर से कम टिकाऊ होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, दो विभिन्न प्रकार के पदार्थों के कण को स्वतः ही आपस में मिश्रित करने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो क्या कहते हैं इस प्रक्रिया को? अगर इसकी बात करें तो इसे कहते हैं आपकी डिफ्यूशन। ठीक है, कहते हैं डिफ्यूशन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब पानी मिलाने के बाद मिश्रण में भारी घटक नीचे सतह पर बैठ जाता है तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है। तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है आपका? ये कहा जाता है अवसादन। क्या कहा जाता है? अवसादन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका।
नेक्स्ट है हमारा, पानी की घरेलू आपूर्ति हेतु आर्सेनिक तत्व की अधिकतम अनुपात मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो कितनी होनी चाहिए? ये होनी चाहिए आपकी 0.050 ppm, ठीक है। कितनी होनी चाहिए? 0.050 ppm, ठीक है, इतनी होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? ठीक है, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन की बात करें तो यह है आपका पटाखों का जलना। क्या है आपका? पटाखों का जलना क्या है? रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संघनन जल चक्र की प्रक्रियाओं में से एक संघनन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है इसकी बात करें तो यह है आपका बाष्प अवस्था को तरल अवस्था में बदला जाता है, ठीक है, बाष्प अवस्था को तरल अवस्था में बदला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया जल चक्र में शामिल प्रक्रिया का एक हिस्सा है? तो कौन सा हिस्सा है अगर इसकी बात करें तो ये है आपका बाष्पीकरण। क्या है आपका? बाष्पीकरण, ठीक है, जल चक्र में शामिल प्रक्रिया का हिस्सा है तो कौन सा है आपका? बाष्पीकरण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग एक एंटीफ्रीज के रूप में किया जाता है? तो एंटीफ्रीज के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है आपका? तो इसका मिथाइल अल्कोहल का, ठीक है, मिथाइल अल्कोहल का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसका अधिकतम तापजनक मान होता है? ठीक है, निम्नलिखित में से किसका अधिकतम तापजनक मान होता है? तो इसकी बात करें तो किसका होता है आपका? ये होता है हाइड्रोजन का। किसका होता है? हाइड्रोजन का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, खतरनाक कचरे में पाए जाने वाले दो रासायनिक पदार्थों के प्रत्यक्ष प्रभाव के फलस्वरूप मृत्यु हो सकती है, वे पदार्थ कौन से हैं? तो आपके वे पदार्थ कौन से हैं अगर उनकी बात करें तो ये है आपका मरकरी साइनाइड, ठीक है, मरकरी और साइनाइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका। अगला है, CNG को वाहनों के ईंधन के रूप में भरने के लिए कितने किलोग्राम वर्ग सेंटीमीटर तक दबाया जाता है? तो कितने सेंटीमीटर दबाया जाता है इसकी बात करें तो 200 से 250 किलोग्राम वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है, इतने तक दबाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा, अल्फा किरणें हैं। अल्फा किरणें कैसी हैं अगर इनकी बात करें तो अल्फा किरणें हमारी कैसी हैं? हीलियम के नाभिक, ठीक है, कैसे हैं? हीलियम के नाभिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। कार्बन यौगिक में कार्बन की संयोजकता हमेशा होती है, तो कितनी होती है इसकी बात करें तो ये होती है हमारी 4। कितनी होती है? 4 संयोजकता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा कच्छादन मतलब अनावरण पर किसी पदार्थ का वायु से नमी का अवशोषण करने के गुण को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? अगर इसकी बात करें तो ये कहा जाता है आपका प्रस्वेदन, ठीक है, प्रस्वेदन, ठीक है, प्रस्वेदन कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका परमाणुवीय नाभिकीय किसने खोजा था? ठीक है, परमाणुवीय नाभिकीय किसने खोजा था? तो ये किसने खोजा था आपका? रदरफोर्ड ने। किसने खोजा था? रदरफोर्ड ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा निम्न युग्मों में से कौन सा एक कण प्रतिकण युग्म है? ठीक है, तो प्रतिकण युग्म कौन सा है आपका? इसकी बात करें तो ये है आपका इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसके ऋणात्मक आवेश होते हैं? ठीक है, निम्नलिखित में किसमें ऋणात्मक आवेश होती है? तो किसमें होती है आपकी? ये होती है बीटा कण में, ठीक है, किसमें होती है? बीटा कण में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा परमाणु जिनमें प्रोटॉन की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न रहती है क्या कहलाते हैं? ठीक है, तो क्या कहलाते हैं? अगर इसकी बात करें तो ये कहलाते हैं आपके समस्थानिक। क्या कहलाते हैं? समस्थानिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है। तो रेडियो एक्टिविटी कहाँ मापी जाती है आपकी? इसकी बात करें तो ये मापी जाती है आपकी गाइगर काउंटर में, ठीक है, गाइगर काउंटर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कारक किया था, ठीक है, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? अगर इसकी बात करें तो ये किसने किया था आपका? बेकोरल ने। किसने किया था? बेकोरल ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है, ठीक है, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण क्या है? इसकी बात करें तो यह है पानी में चीनी का घुलना, ये क्या है आपका भौतिक परिवर्तन का उदाहरण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? इसकी बात करें तो ये किस में होती है आपकी? ऊष्मा के रूप में, ठीक है, ऊष्मा के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, कौन सा अलग है? अगर इसकी बात करें तो ये क्या है आपका? अल्बीकरण समुद्री जल, ठीक है, प्रतिलोम परासरण पेयजल, विकृतीकरण प्रोटीन, पाश्चरीकरण चाय, ये आपका गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है। क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है तो काय में होता है? अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में, ठीक है।
क्रोमेटोग्राफी तकनीक का प्रयोग कायम करते हैं एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भूपर्पटीय में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है, ठीक है। भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका ऑक्सीजन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध कौन सा मूल तत्व है, ठीक है। ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध कौन सा मूल तत्व है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका सिलिकॉन। कौन सा है? सिलिकॉन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? तो इनमें से कौन सा तत्व नहीं है? इसकी बात करें तो गैस एक तत्व नहीं है, ठीक है। ये क्या है? गैस, ठीक है। नेक्स्ट, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो ये कौन सी होती है आपकी? पोटेशियम, ठीक है। सबसे अधिक क्रियाशील धातु पोटेशियम। नेक्स्ट है आपका, निम्नांकित में से कौन कठोरतम धातु है? तो कठोरतम धातु आपकी क्या होती है? ये होती है प्लेटिनियम, ठीक है। क्या होती है? प्लेटिनियम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व है। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व क्या है आपका? तो ये है आपका यूरेनियम, ठीक है। क्या है? यूरेनियम। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस तत्व को मिट्टी के तेल में सुरक्षित रखा जाता है? निम्नलिखित में से किस तत्व को मिट्टी के तेल में सुरक्षित रखा जाता है? तो किसे रखा जाता है आपका? सोडियम को। किसे रखा जाता है? सोडियम को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सोने को घोला जा सकता है, ठीक है। सोने को घोला जा सकता है किसमें? अगर इसकी बात करें तो ये आपका सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिडों के मिश्रण में, ठीक है। सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिडों के मिश्रण में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? ठीक है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो ये होता है आपका 24 कैरेट का। कितना? 24 कैरेट का। नेक्स्ट है हमारा, अति मुलायम खनिज डाल सोप स्टोन मुख्यतः है। तो क्या है अगर इसकी बात करें तो ये है हमारा मैग्नीशियम सिलिकेट। क्या है? Magnesium silicate. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा, डॉक्टर, कलाकार एवं मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं, जिसका लोकप्रिय नाम है। तो इसका लोकप्रिय नाम क्या है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। किसका प्रयोग करते हैं? प्लास्टर ऑफ पेरिस का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माइका है। माइका क्या है आपकी? अगर इसकी बात करें तो माइका है हमारी ऊष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से क्या जल से हल्का होता है? तो क्या जल से हल्का होता है? तो ये होता है आपका सोडियम, ठीक है। जल से हल्का क्या होता है? सोडियम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है? तो कौन सी मिश्र धातु नहीं है आपकी? तांबा, ठीक है, तांबा मिश्र धातु नहीं है। नेक्स्ट है हमारा, किस धातु से बनाई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बे में पुर्जों के काम में लिया जाता है? ठीक है, किस धातु को लिया जाता है रेल के डिब्बे तथा पुर्जों में, जहाज में? तो इसकी बात करें तो ये है आपका एल्युमिनियम। क्या है? एल्युमिनियम, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, टाँका एक मिश्र धातु है। टाँका किस चीज़ का मिश्र धातु है इसकी बात करें तो ये है आपका टिन तथा सीसे का, ठीक है। मिश्र धातु किसकी है? टिन तथा सीसे का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कांसा मिश्रित धातु है। कांसा मिश्रित धातु क्या है आपकी? अगर इसकी बात करें तो कांसा मिश्रित धातु कौन सी है आपकी? तो ये है हमारी तांबा एवं टिन का, ठीक है, तांबा एवं टिन मिश्र धातु का, ठीक है, कांसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन धातु पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी उभय घटक के रूप में विद्यमान है? कौन सी है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपकी तांबा, ठीक है। क्या है? तांबा, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है। तो किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है? इसकी बात करें तो ये आपका पड़ जाता है हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण, ठीक है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ताम्र संदूषण से बचने के लिए पीतल के बर्तनों पर सामान्यतः किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो किस धातु की परत चढ़ाई जाती है हमारी? तो ये चढ़ाई जाती है रांगे की, ठीक है, रांगे मतलब टिन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन केवल कार्बन से बना हुआ है? ठीक है, कार्बन से कौन बना हुआ है आपका? इसकी बात करें तो ग्रेफीन, ठीक है, कौन है? ग्रेफीन। नेक्स्ट है हमारा, नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो इसकी बात करें तो ये इसका आंसर क्या होगा आपका? ये है हमारा फ्लोरीन युक्त कार्बनिक यौगिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्न में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? निम्न में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? ठीक है, शुष्क बर्फ की बात करें तो किसे कहते हैं आपको? ये कहते हैं ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। ठीक है, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा न्यूनतम वायु प्रदूषण करता है? तो न्यूनतम वायु प्रदूषण कौन करता है आपका? ये करता है हाइड्रोजन। ठीक है, कौन करता है? हाइड्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है हमारा, न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक और प्रतिशक दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। तो ये कौन सा पदार्थ है आपका? इसकी बात करें तो ये है भारी पानी। कौन सा है? भारी पानी। ठीक है, विमंदक और प्रतिशतक दोनों के रूप में प्रयोग होता है। ठीक है, नेक्स्ट है अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये है हमारा, जल के लिए पीएच मान होता है। जल के लिए पीएच मान कितना होता है आपका? ये होता है आपका लगभग 7। कितना होता है? लगभग 7। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी की शुद्धता का, पानी का शुद्धतम रूप क्या है? पानी का शुद्धतम रूप क्या है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका वर्षा का पानी। ठीक है, पानी का शुद्धतम रूप वर्षा का पानी। नेक्स्ट, फिटकरी गंदले पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? ठीक है, फिटकरी गंदले पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? तो ये किस क्रिया द्वारा करती है आपकी? स्कंदन द्वारा। ठीक है, स्कंदन द्वारा शुद्ध करती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस है। तो कौन सी गैस है आपकी? ये होती है हमारी हाइड्रोजन। ठीक है, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में हाइड्रोजन का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है आपका? ये किया जाता है निकेल का। किसका? निकेल का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस गैस की प्रतिशत मात्रा आयतन में वायुमंडल में सबसे कम है? तो किसकी है सबसे कम? इसकी बात करें तो यह है कार्बन डाइऑक्साइड की। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, गोताखोरों के सांस लेने संबंधी क्रिया में उपयोग की जाने वाली गैस है। तो कौन सी गैस है गोताखोरों की जो उसमें ली जाती है? ऑक्सीजन तथा हीलियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल में आसानी में से घुलनशील है। जल में आसानी से घुलनशील क्या है आपका? जो जल में आसानी से घुल जाता है, तो ये है आपका अमोनिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किए एक को रजिस्टर गैस भी कहते हैं, स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं। ठीक है, किसे कहते हैं? अगर इसकी बात करें तो यह है आपका जीनान। ठीक है, ठीक है, स्ट्रेंजर गैस किसे कहते हैं? जीनान को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वायुयानों के टायरों में भरने से निम्न में से किस वायुयान के टायरों में भरने में निम्न में किस गैस का प्रयोग करते हैं? ठीक है, वायुयान के टायरों में जो गैस भरी जाती है अगर उसकी बात करें तो किस गैस की कौन सी गैस भरी जाती है? तो ये भरी जाती है आपकी नाइट्रोजन। ठीक है, वायुमंडल के टायरों में नाइट्रोजन गैस का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस तत्व धातु की कमी को पूरा करने के लिए कीट भक्षी पौधे कीटों को पकड़ने तथा उनका भक्षण करते हैं? ठीक है, तो किस तत्व की कमी को पूरा करने के लिए कीट भक्षी पौधे कीटों को पकड़ते हैं? तो इसकी बात करें तो ये इसका आंसर क्या होगा आपका? नाइट्रोजन। ठीक है, किसकी कमी को पूरा करने के लिए? नाइट्रोजन की कमी को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंध है? ठीक है, संबंधित है। तो ये कौन सा है आपका? इसकी बात करें तो ये है आपका नीला हरा शैवाल। ठीक है, कौन सा है जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित? नीला हरा शैवाल। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा आंसू गैस है। आंसू गैस क्या है आपकी? अगर इसकी बात करें तो ये है अमोनिया। क्या है? अमोनिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है? तो सामान्य अब तापमान पर कौन सा रहता है आपका ठोस अवस्था में? तो ये रहता है आपका आयोडीन। ठीक है, कौन रहता है? आयोडीन। नेक्स्ट है हमारा वह हैलोजन जिसका उपयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है। ठीक है, वह हैलोजन जिसका उपयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है, तो किसका किया जाता है आपका? ब्रोमीन का। किसका किया जाता है? ब्रोमीन का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में आने वाला एवरेजिया निम्नलिखित में से मिलाकर बनाया जाता है। तो किसे मिलाकर बनाया जाता है? इसकी बात करें तो ये बनाया जाता है आपका नाइट्रिक अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के द्वारा, एग्जावेरिजिया। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? ठीक है, रासायनिक उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? तो कौन सा माना जाता है आपका? ये माना जाता है HNO3। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, क्यूरी बिंदु तापमान पर निम्नलिखित में से क्या होता है? क्यूरी बिंदु तापमान पर निम्नलिखित में से क्या होता है? इसकी बात करें तो ये होता है आपका धातु का चुंबकीय गुण को समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो क्या होता है? धातु का चुंबकीय गुण समाप्त हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ब्लीचिंग पाउडर में कौन सा रासायनिक यौगिक होता है? ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर में कौन सा रासायनिक यौगिक होता है, इसकी बात करें तो ये होता है आपका कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। कौन सा होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, जब इनो लवण को जल में डाला जाता है बुलबुले बनते हैं, जिसका कारण है, इसका कारण क्या है? इसकी बात करें तो इसका कारण है आपका CO2 gas. क्या है? CO2 gas, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, फोटोग्राफी में स्थिर करने के रूप में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ है, ठीक है। तो कौन सा रासायनिक पदार्थ है आपका? ये है आपका सोडियम थायोसल्फेट, ठीक है, सोडियम थायोसल्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मस्टर्ड गैस का उपयोग किया जाता है। मस्टर्ड गैस का उपयोग किसमें किया जाता है? तो ये किया जाता है रासायनिक युद्ध में, ठीक है। किसमें किया जाता है? रासायनिक युद्ध में। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? ठीक है, लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो इसकी बात करें ये होती है आपकी ब्यूटेन, ठीक है। कौन सी होती है? ब्यूटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही निम्नलिखित में से किसके अपघटन से प्राप्त होती है? तो किसके अपघटन से प्राप्त होती है? ये होती है आपकी मीथेन से। कैसे होती है? मीथेन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने में सहायता करता है? ठीक है, फल पकाने में कौन सा रसायन सहायता करता है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका इथेफान, ठीक है, इथेफान रसायन फल पकाने में सहायता करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? ठीक है, फल पकाने के लिए कौन सा रसायन प्रयोग में लाया जाता है? तो ये है आपका कैल्शियम कार्बाइड, ठीक है, कैल्शियम कार्बाइड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से किसको वुड स्पिरिट भी कहा जाता है? ठीक है, किसको वुड स्पिरिट भी कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है आपका वुड स्पिरिट? इसकी बात करें तो ये है आपका मिथाइल एल्कोहल, मिथाइल एल्कोहल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? ठीक है, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्राप्त होता है? तो कौन सा होता है आपका? ये होता है आपका पॉलीकार्बोनेट्स, ठीक है, पॉलीकार्बोनेट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग होता है? ठीक है, बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में कौन सा बहुलक प्रयोग होता है, इसकी बात करें तो ये होता है आपका पॉलीकार्बोनेट। ठीक है, पॉलीकार्बोनेट। नेक्स्ट है आपका रेफ्रिजरेटर, वातानुकूलित एसी तथा एरोसोल स्प्रे में प्रयोग किए जाने वाले कौन से रासायनिक वायु प्रदूषक होते हैं? ठीक है, तो कौन से होते हैं अगर इसकी बात करें तो ये होते हैं आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, कौन से होते हैं? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक अम्ल अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में विद्यमान रहता है? ठीक है, तो केला, अंगूर, इमली में सबसे अधिक मात्रा में कौन रहता है अगर इसकी बात करें तो ये है आपका टारटेरिक अम्ल। ठीक है, नेक्स्ट है आपका RDX आविष्कृत हुआ है। ठीक है, RDX का आविष्कृत किसने किया है? अगर इसकी बात करें तो ये है आपका हेनिंग द्वारा। किसी के द्वारा? हेनिंग द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उद्घाटन में किया जाता है? ठीक है, तो विस्फोटक के उद्घाटन में किसका उपयोग किया जाता है इसकी बात करें तो ये है आपका गिल्सराल द्वारा। ठीक है, गिल्सराल द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन है? ठीक है, निम्न में से लिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन है? तो कौन सा है आपका जीवाश्म ईंधन? तो ये है आपका प्राकृतिक गैस। क्या है? प्राकृतिक गैस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणता प्राचल के रूप में प्रयुक्त होती है? तो किसके रूप में होती है? ये होती है आपकी डीजल के रूप में। ठीक है, सीटेन से गुणता प्राचल के रूप में प्रयुक्त होती है, कहाँ होती है? डीजल में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट है एक बायोगैस संयंत्र में निम्न में से कौन सी प्रक्रिया होती है? ठीक है, बायोगैस संयंत्र में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो ये होती है आपकी किण्वन। ठीक है, क्या होती है? किण्वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिलेंडरों में भरकर खाना पकाने वाली गैस की आपूर्ति किस रूप में की जाती है? ठीक है, तो जो सिलेंडरों में गैस भरी जाती है खाना पकाने वाली, उसकी आपूर्ति किस रूप में की जाती है? अगर इसकी बात करें तो ये की जाती है आपकी तरल रूप में। ठीक, किसमें? तरल रूप में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
टेट्रा इथाइल लेड पेट्रोल में मिलाया जाता है, ठीक है, टेट्रा इथाइल लेड पेट्रोल में मिलाया जाता है, ठीक है। किस लिए मिलाया जाता है अगर इसकी बात करें तो ये मिलाया जाता है इसकी एंटी नॉकिंग रेटिंग, आस्फोटन दर को बढ़ाने के लिए, ठीक है, आस्फोटन दर को बढ़ाने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य प्रशीतक जिसको घरेलू प्रशीतकों में प्रयुक्त किया जाता है? तो किसको प्रयुक्त किया जाता है इसकी बात करें तो ये है आपका फेयान के रूप में, ठीक है, काय में? फेयान के रूप में। नेक्स्ट है आपका, कच्ची चीनी को रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है तो वह कौन सा है आपका? इसकी बात करें तो यह है आपका एनिमल चारकोल। क्या है? एनिमल चारकोल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा शहद का प्रमुख घटक है। शहद का प्रमुख घटक क्या है? तो शहद का प्रमुख घटक है आपका फ्रक्टोज, ठीक है, फल शर्करा, ठीक है, फ्रक्टोज फल शर्करा। नेक्स्ट है आपका एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? ठीक है, एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? तो ये कहाँ से मिलती है आपकी? एक पेड़ से। कहाँ से प्राप्त होती है? एक पेड़ से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, खट्टे दूध के उत्पादों में कौन सा अम्ल होता है? ठीक है, खट्टे दूध के उत्पादों में कौन सा अम्ल होता है? तो ये होता है आपका लैक्टिक अम्ल। क्या होता है? लैक्टिक अम्ल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारा लौंग के तेल का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख घटक है? ठीक है, लौंग के तेल का प्रमुख घटक क्या है इसकी बात करें तो ये है आपका यूजेनॉल। क्या है? यूजेनॉल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साबुन ग्रीज को हटाता है, तो कैसे हटाता है ग्रीज को? इसकी बात करें तो ये हटाता है आपका पायसीकरण द्वारा, ठीक है, पायसीकरण द्वारा ग्रीज को हटाता है। चलिए नेक्स्ट, तत्व जो उर्वरक में नहीं पाया जाता वह है, तो क्या है आपका जो तत्व उर्वरक में नहीं पाया जाता तो कौन सा है वो आपका? यह है हाइड्रोजन। क्या है? हाइड्रोजन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, DAP में कितने प्रतिशत फास्फोरस P2O5 तथा नाइट्रोजन N पाई जाती है? तो कितनी पाई जाती है आपकी? ये पाई जाती है आपकी 18% नाइट्रोजन तथा 46% फास्फोरस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हरी खाद के लिए सबसे उपयुक्त फसल है। ठीक है, हरी खाद के लिए सबसे उपयुक्त फसल कौन सी है आपकी? तो ये है आपकी सनई। क्या है? सनई, ठीक है, हरी खाद के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन है। ठीक है, जो मच्छर भगाने वाली दवा होती है उनमें कौन सा रसायन होता है? अगर उसकी बात करें तो ये होता है आपका एलीथ्रीन। क्या होता है? एलीथ्रीन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? ठीक है, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? तो ये बनता है आपका पोटेशियम साइनाइड, ठीक है। कैसे बनता है? पोटेशियम साइनाइड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, काष्ठ, अस्थि और शंख के पुरातात्विक नमूनों का काल निर्धारण करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा साधन अपनाया जाता है? ठीक है, तो कौन साधन अपनाया जाता है आपका? इसका आंसर है आपका कार्बन 14, ठीक है। जो पुरानी उसका पता लगाने किसका यूज करते हैं? कार्बन 14 का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक यशद पुष्प कहलाता है? ठीक है, कौन सा कहलाता है आपका? इसकी बात करें तो ये है आपका जिंक ऑक्साइड। क्या है आपका? जिंक ऑक्साइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, मृत मछली से निकलने वाली दुर्गंध किन यौगिकों के कारण होती है? ठीक है, मृत मछली से निकलने वाली दुर्गंध किन यौगिकों के कारण होती है? तो किन के कारण होती है आपकी? इसकी बात करें तो ये होती है अमीनो यौगिक, ठीक है, का कारण? अमीनो यौगिक के, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा में प्रयोग होता है? ठीक है, कृत्रिम वर्षा में किसका उपयोग होता है आपका? सिल्वर आयोडाइड का, ठीक है, सिल्वर आयोडाइड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसे भविष्य के धातु कहा जाता है? ठीक है, किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है आपका? टाइटेनियम को। किसे कहा जाता है? टाइटेनियम को, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, रासायनिक दृष्टि से सिंदूर है। सिंदूर रासायनिक दृष्टि से क्या है आपका? तो ये होता है आपका मर्क्यूरिक सल्फाइड। क्या होता है? मर्क्यूरिक सल्फाइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल स्याही बनाई जाती है। लाल स्याही किससे बनाई जाती है आपकी? तो ये बनाई जाती है आपकी इओसिन से, इओसिन से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? ठीक है, दिया सलाई के निर्माण में किसका उपयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है आपका? लाल फास्फोरस का, ठीक है। माचिस की तिल्ली में किसका प्रयोग करते हैं? लाल फास्फोरस का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा कौन जब वायु तथा अंधेरे में रखा जाता है तो स्वतः दीप्त हो उठता है, यानी कि जल उठता है। तो कौन सा है वो आपका? ये है आपका श्वेत फास्फोरस। क्या है? श्वेत फास्फोरस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, Rn किस तत्व का रासायनिक चिन्ह है? ठीक है, Rn किस तत्व का रासायनिक चिन्ह है, इसकी बात करें तो ये है आपका रेडान का। काय का? रेडान का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, यदि किसी व्यक्ति को बंदूक की गोली लगने पर उसके शरीर से सभी गोलियां नहीं निकाली जाती हैं तो निम्नलिखित में से किसके कारण उसके शरीर में जहर फैल जाता है? ठीक है, बंदूक की गोलियां के शरीर से नहीं निकाली जाएं तो किसके कारण उसके शरीर में जहर फैल जाता है? ठीक है, तो किसके कारण फैलता है उसके शरीर में जहर? तो ये फैलता है आपका सीसा के कारण। ठीक है, के कारण? सीसा के कारण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, वह तत्व जो प्राकृतिक में नहीं होता है लेकिन कृत्रिम रूप से उत्पन्न किया जा सकता है क्या है? ठीक है, तो क्या है वो तत्व, उसकी बात करें तो ये है आपका रेडियम। क्या है? रेडियम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, सोल्डर किन दो धातुओं से बना मिश्र धातु है? ठीक है, सोल्डर किन दो धातुओं से बना मिश्र धातु है, इसकी बात करें तो ये है आपका टिन और सीसा। क्या है? टिन और सीसा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने से मदद मिलती है। ठीक है, पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने से मदद क्या मिलती है, इसकी बात करें तो सीमेंट को शीघ्र जमने से रोकता है। ठीक है, सीमेंट को शीघ्र जमने से रोकने में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी बिजली की इस्त्री को गर्म करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो किस धातु का प्रयोग किया जाता है आपका? नाइक्रोम का। ठीक है, प्रेस में क्या प्रयोग करते हैं गर्म करने के लिए? नाइक्रोम का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, इनमें से कौन सी अक्रिय गैस नहीं है? अक्रिय गैस कौन सी नहीं है, इसकी बात करें तो ये आपकी कार्बन अक्रिय गैस नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, मैग्नीशियम को जलाने पर क्या बनता है? ठीक है, मैग्नीशियम को जलाने पर क्या बनता है? तो ये बनता है आपका भस्म। क्या बनता है? भस्म। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस द्रव का घनत्व सबसे कम है? ठीक है, सबसे घनत्व कम किस द्रव का है, उसकी बात करें तो यह है आपका पेट्रोल का। ठीक है, किसका है? पेट्रोल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आग को बुझाने के लिए प्रयुक्त गैस है। ठीक है, आग को बुझाने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पुरानी किताबों को कागज का भूरा किस कारण होता है? ठीक है, पुरानी किताबों का कागज भूरा किस कारण से होता है? तो किस कारण होता है अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका सेलुलोज और सेलुलोज के ऑक्सीकरण से, ठीक है। किसके कारण? सेलुलोज के ऑक्सीकरण के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है, इसकी बात करें तो ये कितनी होती है आपकी? तो ये होती है आपकी 2। कितनी होती है? 2, सॉरी कितनी होती है आपकी? ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या की बात करें तो ये होती है आपकी 3, ठीक है। कितनी होती है? 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसमें सिल्वर नहीं होता है? ठीक है, निम्नलिखित में से किसमें सिल्वर नहीं होता है? तो किसमें सिल्वर नहीं होता है आपका? ये होता है आपका जर्मन सिल्वर। क्या होता है? जर्मन सिल्वर में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, एल्युमिनियम किससे प्राप्त किया जा सकता है? ठीक है, एल्युमिनियम किससे प्राप्त किया जा सकता है, इसकी बात करें तो ये क्या बॉक्साइट से, कैसे? बॉक्साइट से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जंग से बचने के लिए लोहे से बने पानी के पाइपों पर जस्ते की परत चढ़ाने से को क्या कहते हैं? ठीक है, जस्ते की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं आपका यशदीकरण। क्या कहते हैं? यशदीकरण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, कांच होता है, तो कांच क्या होता है आपका? तो ये होता है आपका अतिशीतक द्रव। क्या होता है? अतिशीतित द्रव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, भारी धातुओं का नाम इसलिए यह पड़ा क्योंकि इनमें अन्य परमाणुओं की तुलना में यह होता है। तो क्या होता है उसमें? उनमें होता है आपका उच्च घनत्व। क्या होता है? उच्च घनत्व, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ढलवा लोहे में कार्बन का प्रतिशत कितना होता है? ढलवा लोहे में कार्बन का प्रतिशत कितना होता है? तो ये कितना होता है आपका? 3 से 5%, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, वे कौन सी दो धातुएं हैं जो सिल्वर रंग की नहीं होती हैं? ठीक है, कौन सी नहीं होती हैं सिल्वर रंग की? तो ये होती है तांबा और सोना, ठीक है, तांबा और सोना। चलिए नेक्स्ट है आपका, स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? तो किसकी है आपकी ये? क्रोमियम और आयरन की। किसकी? क्रोमियम और आयरन की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसको पेंसिलों में प्रयुक्त किया जाता है? ठीक है, किसको पेंसिलों में प्रयुक्त किया जाता है, इसकी बात करें तो ये होता है आपका ग्रेफाइट का उपयोग पेंसिलों में प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा कास्ट स्पिरिट क्या होती है? कास्ट स्पिरिट क्या होती है? तो ये होती है आपकी मेथिल एल्कोहल। क्या होती है? मेथिल एल्कोहल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस एक में सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है? ठीक है, तो किस में होता है आपका? ये होता है जल में। किस में होता है विशिष्ट ऊष्मा का मान? जल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्न खनिजों में से किसका दूसरा नाम भूरा हीरा है? तो किसका भूरा हीरा है इसका नाम? यह है आपका लिग्नाइट। क्या है? लिग्नाइट का नाम भूरा हीरा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में निष्क्रिय गैस कौन सी है? तो निष्क्रिय गैस कौन सी है आपकी? ये होती है आर्गन। क्या होती है? आर्गन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, ताजमहल के पीला होने के लिए निम्न में से कौन उत्तरदायी है? ठीक है, ताजमहल के पीला होने के लिए कौन उत्तरदायी है? तो इसकी बात करें, ये है आपका सल्फर डाइऑक्साइड के कारण ताजमहल का रंग पीला होने लगा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट है हमारा, हरा थोथा ब्रिटेलियर का रासायनिक नाम क्या है? ठीक है, हरा थोथे का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम क्या है आपका? फेरस सल्फेट। क्या है? फेरस सल्फेट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी के साथ प्रभावित किए जाने पर किस संयोजन के निर्माण में वह दूधिया हो जाता है? ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड को अगर चूने के पानी के साथ प्रभावित किया जाए तो किस संयोजन के निर्माण से वह दूधिया हो जाता है? तो किससे हो जाता है वह? कैल्शियम कार्बोनेट से, ठीक है। कैसे? कैल्शियम कार्बोनेट से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अम्लीय वर्षा का पीएच वाले अपक्षेपण को संदर्भित करता है। ठीक है, अम्लीय वर्षा का जो पीएच वाले अवक्षेपण को संदर्भित करता है तो वो कितना है आपका? अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका 5 से कम। अम्लीय वर्षा 5 से कम पीएच वाले अवक्षेपण को संदर्भित करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी पानी में घुलनशील है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी पानी में घुलनशील है? तो कौन है आपकी पानी में घुलनशील? अमोनिया। क्या है? अमोनिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोडा लाइम इनमें से किसका मिश्रण है? ठीक है, सोडा लाइम किसका मिश्रण है? अगर इसकी बात करें तो ये होता है आपका NaOH plus CaOH2। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, जल गैस इनमें से किसका संयोजन है? ठीक है, जल गैस इनमें किसका संयोजन है? CO और H2 का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपका, ये है किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया में एक अधिक प्रतिक्रियाशील धातु का कम क्रियाशील धातु की जगह ले सकती है। ठीक है, तो किसकी उससे ले सकती है आपकी है विस्थापन द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा जगह ले सकती है? विस्थापन के द्वारा। ठीक है, तो चलिए आज का हमारा प्रैक्टिस सेल जो था ये समाप्त हुआ रसायन विज्ञान का। ठीक है, जल्दी हम लेकर आएंगे आपके लिए जीव विज्ञान, आपका बायोलॉजी का प्रैक्टिस सेट जल्दी हल करेंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे आपको, जब तक के लिए धन्यवाद। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें।